Medicine store kaise khole Bharat में, क्या इसके पीछे आपको टर्म एंड कंडीशन को फॉलो करना पड़ेगा, सरकार का कौन-कौन से लाइसेंस लेने पड़ेंगे, किन जगहों से आपको एनओसी लेना पड़ेगा। जिन लोगों के पास बी फार्मा एम फार्मा का degree है वो तो खोल सकते हैं आसानी से, जिन लोगों के पास ये degree नहीं है वो कैसे खोल सकते हैं, हर एक प्रोसेस को मैंने इस वीडियो में स्टेप वाइज समझाया है। आपको बता दें कि आने वाले समय में भारत की पॉपुलेशन बहुत ही तेजी से बढ़ेगी और इस बढ़ते हुए पॉपुलेशन में शुगर का डिजीज, हार्ट का डिजीज, अलग-अलग तरह के बीमारी, बुखार, ये सब चीज़ें जो है बहुत तेजी से बढ़ेगी। तो इसलिए दवाई का डिमांड जो है, अगर कोई आपको ये कहे कि दवाई का भविष्य नहीं है, फ्यूचर नहीं है दवाई के दुकान का, तो आप उसको यही कहिएगा कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस बढ़ते हुए पॉपुलेशन में दवाई का डिमांड कम हो जाए। तो चलिए समझते हैं कि कैसे खोलना है दवाई के दुकान को, कितने तरह के davaidukan होते हैं, और आपके पास degree नहीं है तो चिंता करने की बात नहीं है, उस प्रोसेस को भी मैंने कवर किया है कि बिना degree वाले लोग कैसे खोल सकते हैं, एनजीओ वगैरह कैसे खोल सकते हैं, सब कुछ कवर किया हुआ है इस पूरे वीडियो में। तो चलिए वीडियो को आगे देखते हैं। जब मैं इस वीडियो को बनाने के लिए अलग-अलग दुकानों पे जा रहा था और उनसे पूछ रहा था कि आपका दुकान कैसा चलता है, भविष्य में इसका क्या फ्यूचर है, तो उनमें से बहुत सारे अच्छे दुकानदार थे जिन्होंने मुझसे कहा कि भाई भविष्य बहुत सिक्योर है, भीड़ देख ही रहे हो, भीड़ बढ़ा हुआ रहता है, हमेशा लोग बिकता ही है, अच्छा खासा नॉर्मल बिजनेस चलता है और बिजनेस में अप एंड डाउन होते ही रहता है। बरसात वगैरह के समय, ठंड वगैरह के समय बिजनेस ज़्यादा बढ़ जाता है और गर्मी वगैरह के समय नॉर्मल जो टेम्परेचर रहता है उस समय बिजनेस थोड़ा कम हो जाता है। तो दवाई का दुकान का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि जिसमें सिर्फ दवाइयाँ रखी जाए। दवाई का दुकान का मतलब होता है जो सर्जरी इक्विपमेंट बेचते हैं, जो अलग-अलग तरह की चीज़ें बेचते हैं, मतलब समझिए मेडिसिन फील्ड से जुड़ा हुआ जो सभी चीज़ों को कवर करते हैं, उसका मतलब होता है एक प्रॉपर दवाई का दुकान। अब ये समझिए कि ये बिजनेस, जब मैंने कुछ दुकानदारों से और पूछा तो उनमें से कुछ ऐसे भी निकले जो नहीं चाहते थे कि नए लोग इस फील्ड में आए, वो नहीं चाहते थे कि इस पर डिटेल वीडियो वगैरह बने ताकि नए लोग कंपटीशन बढ़ाए आके। तो उनका जो कहना था, वो कह रहे थे कि दवाई के फील्ड में कंपटीशन बहुत है, कंपटीशन बहुत है तो भाई पॉपुलेशन भी बहुत है, हमारे देश की आबादी भी बहुत तेजी से बढ़ रही है। इस चीज़ को समझना बहुत ही ज़रूरी है। अब इसको ये देखिए कि वो लोग ऐसा नहीं चाहते हैं कि नए लोग कंपटीशन में आए, तो उन लोगों ने ये कहा कि दवाई दुकान का भविष्य नहीं है, आने वाले समय में दवाई दुकान आप बंद होते हुए देखोगे। तो मैंने सोचा कि चलो एक बार डाटा देखते हैं कि कितना का दवाई जो है बेचा जाता है दवाई के दुकान, दुकानों से। तो मैंने जो डाटा चेक किया और मैं शौक हो गया पूरी तरह से। सबसे पहला बात जो मेरे सामने में आया वो साल 2021 में पूरे भारत में 42 बिलियन डॉलर का दवाई बेचा गया, दवाई दुकानदार से, दुकानदार लोगों ने बेचा। अब बात करते हैं 2024 का, 26 का और इसका। आगे की बात करें तो इकोनॉमिस्ट लोग अंदाजा लगाते हैं कि भारत में दवाई का मार्केट इतना बढ़ने वाला है कि आने वाले समय में 100 बिलियन तक जो है दवाई रिक्वायरमेंट होगा, सौ बिलियन डॉलर का मार्केट होगा दवाई का। तो इस मार्केट में नए लोगों का आना जरूरी है। जब तक अच्छा कंपटीशन नहीं होगा तो हम जैसे लोग जो आम लोग हैं जिनके पास दवाई दुकान नहीं है, जो सिर्फ वीडियो बनाते हैं और लोगों को इन्फॉर्मेशन देते हैं, उनके लिए सस्ती दवाइयाँ उपलब्ध नहीं होगी। तो चलिए समझते हैं कि कितने तरह के दवाई दुकान खोल सकते हैं आप और किन किन तरह के लाइसेंसों की जरूरत। पूरे भारत में पांच तरह के दवाई दुकान खोले जाते हैं। इनमें सबसे पहला तरह का दवाई दुकान जो होता है उसे कहा जाता है हॉस्पिटल pharmacy. हॉस्पिटल pharmacy मतलब होता है कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल है उससे कॉन्टैक्ट करके आपने उसके सामने दवाई खोल, दवाई का दुकान खोल दिया, उसके पेशेंट आकर आपसे सामान ले रहे हैं। ये हॉस्पिटल के कॉन्टैक्ट से ही खोले जाते हैं, इसीलिए हॉस्पिटल pharmacy से कहा जाता है। दूसरे तरह का जो दवाई दुकान खोला जाता है उसे कहा जाता है स्वतंत्र pharmacy. स्वतंत्र pharmacy में क्या होता है, आप कहीं भी अपने कॉलोनी में, अपने कॉलोनी के मेन गेट पर, अपने कॉलोनी के बाहर मेन रोड पे कहीं भी अपना दुकान को स्टेबल करते हो और जिन लोगों को दवाई का जरूरत होता है वो अपना पर्चा लेके आते हैं, आप सभी तरह का दवाई रखते हो या फिर कहते हो कल अवेलेबल करवा देंगे। ये तरह का जो दवाई दुकान होता है उसे कहा जाता है स्वतंत्र pharmacy. तीसरे तरह का जो होता है उसे कहा जाता है chain pharmacy. Chain pharmacy mainly company वाले की खोली जाती है। जैसे देखोगे आप Cipla medicine store, Cipla medicine store जो होगी पूरे भारत में चेन है इनका और ये सिर्फ सिप्ला के मेडिसिन बेचते हैं। ऐसे ही अलग अलग दवाई कंपनी जो है अपने चेन मेडिसिन बना के, चेन दुकानें बनाकर अपना दवाई का दुकान खोलती है। चौथा तरह का जो दवाई का दुकान होता है उसे कहा जाता है township medicine store. Township medicine store का मतलब क्या हो गया, बहुत सारे हाउसिंग सोसाइटी होते हैं जिसमें बहुत बड़े-बड़े अपार्टमेंट बने होते हैं, बंगलो बने होते हैं, सब कुछ बने हुए होते हैं, जिसमें मतलब समझो एक पूरा कॉलोनी टाइप का बना हुआ है और उसमें कम से कम 2000 लोग रह रहे हैं, 3000 लोग रह रहे हैं। बड़े-बड़े शहरों में ऐसा ही अपार्टमेंट होता है। तो उन अपार्टमेंट्स में एक दवाई का दुकान होता है उनके सामने। वो सारे अपार्टमेंट के लोगों को जितना भी दवाई का जरूरत पड़ेगा आपसे आके लेंगे, वो आप ही उनके सारे के सप्लायर हो जाते हैं। ये डील होती है बिल्डर्स के साथ कॉन्टैक्ट करके। आप भी अगर आपके आसपास कोई टाउनशिप बन रहा है उसमें आप दवाई का दुकान खोल सकते हो। उसके बाद जो पांचवा तरह का दवाई का दुकान होता है उसे कहा जाता है सरकारी Medicine store. सरकारी Medicine store में जन औषधि केंद्र हो गया जिसमें सस्ते जेनरिक दवाई बेचे जाते हैं, या फिर सरकारी हॉस्पिटल के अंदर हो गया। सरकारी हॉस्पिटल के अंदर दवाई का दुकान जो है ना, दो लोग खोल सकते हैं। एक तो नॉर्मल सरकारी खोलती है, दूसरा जो दवाई का दुकान खोलता है उसमें एनजीओ वगैरह भी खोल सकती है। तो ये पांचों तरह के मेडिसिन शॉप थे जो भारत में खोले जाते हैं। दवाई का दुकान खोलने के लिए मेनली आपके पास दो लाइसेंस का सबसे जरूरत पड़ता है। सबसे पहला लाइसेंस होता है सेंट्रल ड्रग ऑर्गेनाइजेशन जारी करती है वो लाइसेंस। दूसरा लाइसेंस का जरूरत पड़ता है स्टेट ड्रग ऑर्गेनाइजेशन जारी करती है वो। दोनों मतलब सेंट्रल से भी आपको लाइसेंस लेना पड़ता है और स्टेट से भी लेना पड़ता है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझना होगा कि जब आप दवाई का दुकान खोलोगे या फिर आपको अगर एक्सपीरियंस होगा तो आपको पता होगा कि आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। या तो आप रिटेल ड्रग शॉप खोल लो, रिटेल वाला दुकान खोल लो जैसे नॉर्मल खोले जाते हैं, तो या तो आप होलसेलर दवाई का दुकान खोल लो। जो लोग होलसेलर दवाई का दुकान खोलना चाहते हैं उनको कम से कम चार ईयर का मेडिसिन फील्ड में एक्सपीरियंस होना चाहिए, दवाइयों के फील्ड में उनके अच्छा खासा एक्सपीरियंस, और उसके बाद एस एस एल का एग्जाम पास करना होता है, वही लोग होलसेलर दवाई का दुकान खोल सकते हैं। अगर जो लोग रिटेल दुकान खोलना चाहते हैं उनके पास बस बी फार्मा या एम फार्मा की degree नहीं होनी चाहिए। और आगे मैं ये भी बता दूंगा आपको कि जिसके पास बी फार्मा एम फार्मा की degree नहीं है वो कैसे दवाई का दुकान खोल सकता है। और न्यूनतम जगह की जरूरत की बात करें तो 10 वर्ग मीटर से लेके 15 वर्ग मीटर का जमीन जो है काफ़ी आसान है, मतलब इसमें मिल जाएगा आपको लाइसेंस। अब ये समझिए कि बहुत सारे लोगों का लाइसेंस रिजेक्ट हो रहा है आजकल, किस कारण से कि उनका एरिया बहुत पॉल्यूटेड है। अगर आप जिस एरिया में रह रहे हैं वो एरिया बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड है, मतलब बहुत नाला वाला है, बहुत गंदगी है वहाँ पे, तो उन जगहों पे भी दवाई का लाइसेंस जो है अब मिलना मुश्किल हो रहा है। अब जो है वो लोग इंस्पेक्शन वगैरह जो करने आते हैं वो लोग लाइसेंस को रद्द कर देते हैं, मतलब देते ही नहीं है, पास ही नहीं होने देते हैं एग्जाम को वो। इसीलिए जो है आप जगह जो चुनोगे वो बहुत साफ सफाई होना चाहिए, आसपास अच्छा एरिया होना चाहिए। ऐसा कोई भी जगह नहीं होना चाहिए कि फैक्ट्री के बगल में है चाहे इसके बगल में है, तो मुश्किल हो जाता है इस जगहों पे लाइसेंस लेना। अब बात करते हैं कि ये दोनों लाइसेंस कैसे लेना है और जिनके पास degree नहीं है वो कैसे खोले दुकान। ये मेरे बगल में लिस्ट है सारे उन जरूरी पेपर्स का जिसका आपको जरूरत पड़ेगा लाइसेंस लेने के लिए। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए ताकि भविष्य में आपको काम आ जाए। देखिए सबसे पहला पेपर जो आपके पास होना चाहिए फॉर्म नंबर 16। फॉर्म नंबर 16 जो है आप डायरेक्ट गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। जिसको प्रॉब्लम होगा आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको लिंक दे दूंगा। दूसरा, चालान तीन हजार रुपये का आपको जमा करना पड़ता है, डिपेंड करता है किस स्टेट से हो। कई पहाड़ी राज्यों में कम है, कई राज्यों में कम है, तो अपना राज्य कमेंट कर दोगे तो मैं बता दूंगा आपके यहाँ का कितना का चालान लगता है। और मालिक का शैक्षणिक प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर शैक्षिक जो मालिक खोलना चाह रहा है उसका शैक्षणिक प्रमाण पत्र होना चाहिए, प्रोपराइटर का पहचान पत्र होना चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी होना चाहिए, जिसके लिए आप वोटर आईडी कार्ड का यूज कर सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस का यूज कर सकते हो, किसी भी चीज़ का यूज कर सकते हो। अगर आपके पास बी फार्मा एम फार्मा की degree नहीं है तो आपको एक फार्मासिस्ट को जॉब पे रखना होगा, उसको एक सैलरी दे के जॉब पे रखना होगा, तो उस फार्मासिस्ट का शपथ पत्र भी आपको साथ में जमा करना पड़ेगा। रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की शैक्षणिक प्रमाण पत्र भी जमा करनी पड़ेगी। रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की पहचान पत्र की स्वामी प्रतियां, मतलब जैसे उसके आधार कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ये सारा सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। निर्धारित पेमेंट में एप्लीकेशन फॉर्म, आवेदक का नाम, पदनाम, विवरण का विवरण के साथ आवेदन की एक विविध हस्ताक्षर, सभी कुछ एकदम कवर लेटर पे डिटेल्ड में होनी चाहिए। रजिस्ट्रेशन के लिए जमा की गई शुल्क की रसीद और चालान, परिसर का ब्लूप्रिंट, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है कि जो आपका परिसर होगा जहां आप दवाई दुकान खोलोगे उसका ब्लूप्रिंट बहुत ही नीट एंड क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट या समान रूप से सक्षम व्यक्ति का शपथ पत्र जो पूर्ण रूप से काम करेगा, मतलब वो व्यक्ति जिसके भरोसे आप ये दवाई का दुकान खोल रहे हैं, अगर आपके पास नहीं है, अगर आपके पास खुद का है तो ये सारे पेपर्स तो आपको खुद के ही जमा करने पड़ेंगे। आप ये समझिए कि व्यापार संगठन में रजिस्ट्रेशन का प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास। ड्रग एवं कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के तहत प्रोपराइटर और पार्टनर का गैर दोषी होना, मतलब किसी भी तरह से आपका कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी में हस्तक्षेप होना अगर होगा तो आपको लाइसेंस नहीं मिलेगा। ये कॉस्मेटिक एक्ट 1940 कहता है। एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट या किसी सक्षम व्यक्ति से नियुक्ति पत्र यदि कार्य, मतलब अगर आपके पास degree नहीं है तो उसकी नियुक्ति पत्र की एक कॉपी भी आपको इस सारे पेपर्स के साथ लगानी पड़ेगी। ये सारे वो पेपर थे जो आपको फॉर्म भर के अप्लाई करते समय अपने नज़दीकी ड्रग्स ऑफिस में जमा करना पड़ेगा इन सब के लिए। अब बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि कितना प्रॉफिट है और कितना इन्वेस्टमेंट है, तो उसको समझिए। सबसे पहला और कॉमन सवाल जो मेरे सामने आता है कि दवाई दुकान खोलने में कितना ज़्यादा खर्च होता है, कितना पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। तो आपको बता दें, जब मैंने कुछ नए दुकानदारों से बात किया तो उन्होंने कहा कि जब स्टार्टिंग फेज में आप दवाई का दुकान खोल रहे हो तो ज़्यादा इन्वेस्ट करना सही नहीं रहता। तीन से चार लाख रुपए में एक अच्छा दवाई का दुकान नॉर्मल वाला खुल जाता है, जिससे डेली दवाई का बिक्री स्टार्ट हो जाता है। अगर आप कोई बहुत बड़ा दुकान खोलना चाहते हो, अच्छा दुकान खोलना चाहते हो, तो उस कंडीशन में इन्वेस्टमेंट जो है सात से दस लाख तक जाती है। लेकिन आपके पास अगर फार्मासिस्ट वगैरह है, आप अच्छा खासा दवाई दुकान परिसर खोलना चाहते हो, मार्केट अच्छा है, तो उस कंडीशन में आप मुद्रा लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है उसका प्रोसेस जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो आपको लोन इसमें आसानी से मिल जाएगा। दूसरा क्या है, दवाई के दुकान क्या लाभदायक है? हाँ भाई लाभदायक है, तभी तो इतने खुल रहे हैं, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, दवाई में मार्जिन अच्छा खासा है तो लाभदायक है, इसीलिए खुल रहे हैं दवाई का दुकान। अगला क्वेश्चन आप लोगों ने पूछा है कि क्या डॉक्टर pharmacy की दुकान खोल सकते हैं? नहीं, नहीं खोल सकते डॉक्टर pharmacy की दुकान, उनको भी एक फार्मासिस्ट रखना पड़ता है, उनको एक फार्मासिस्ट को जॉब देना पड़ता है। सिर्फ फार्मासिस्ट ही दवाई का दुकान चला सकते हैं सरकार के अनुसार। दवाई का दुकान खोलने के लिए कौन सी degree चाहिए, ये भी बहुत सारे लोगों ने पूछा। तो आपको बता दूं कि दवाई का दुकान खोलने के लिए आपके पास या तो बी फार्मा की degree होनी चाहिए या फिर एम फार्मा की degree होनी चाहिए। कई शॉर्ट टर्म diploma course भी आते हैं बी फार्मा एम फार्मा वगैरह के, जो छः मंथ के होते हैं, एक साल के होते हैं, लोग वो करके भी दवाई दुकान खोल सकते हैं। अब ये देखिए कि बी फार्मा के बाद Medicine store खोल सकता हूँ डायरेक्ट, जिन्होंने बी फार्मा कर लिया है वो पूछ रहे हैं कि बी फार्मा के बाद डायरेक्ट खोल सकता हूँ, तो नहीं खोल सकते। उसके लिए आपको पहले फार्मा काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। फार्मा काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराने में वही 40-45 दिन का समय लग जाता है। उस 40-45 दिन के बाद आपका लाइसेंस मिल जाता है, आप खोल सकते हैं। अब ये समझिए कि ये लाइसेंस लेने के लिए कहाँ अप्लाई करना है, क्या टर्म एंड कंडीशन है, कैसे फॉर्म फिलअप करना है, इन सब में कोई भी दिक्कत है आपको, आप कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। आप किस स्टेट से वीडियो देख रहे हो कमेंट करना, क्योंकि हर जगह इस फॉर्म को जमा करने के लिए अलग-अलग ऑफिस थे, इसीलिए मैंने कोई एक क्लियर ऑफिस नहीं बताया। आप कमेंट करना, मैं बता दूंगा कि आपके यहाँ कहाँ फॉर्म मिलेगा, कहाँ से फॉर्म भरना है, किस स्टेट से देख रहे हो आप, ये कमेंट करके जरूर बताना। मुद्रा लोन वगैरह लेना हो अगर Medicine shop के लिए, कोई भी बिजनेस के लिए मुद्रा लोन वगैरह लेना हो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, क्योंकि मुद्रा लोन आज के समय में बेस्ट है किसी भी तरह के बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। उसमें कोई भी आपको कोलेटरल जमा नहीं करना पड़ता किसी भी तरह से, तो इसीलिए वो बेस्ट चीज़ है। ठीक है, thank you. अगर यहाँ तक वीडियो देखा है आपने तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट कर देना, लाइक कर देना और शेयर करना, जो खोलना चाहते हैं उनके साथ शेयर कर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।